नमस्कार, आप देख रहे हैं मेरा गांव मेरा देस और मैं हूं आपके साथ जागृति खंतवाल। रुक कर लेते हैं खबरों की ओर। नारनौल के गांव मिर्जापुर बाछौद की बेटी तनिष्का यादव ने नीट यूजी दो हज़ार बाईस परीक्षा में इतिहास रच दिया है। तनिष्का ने पूरे भारत में टॉप किया है। उन्होंने सात सौ बीस अंक के पेपर में सात सौ पंद्रह अंक प्राप्त किए। तो वहीं सीएम मनोहर लाल ने तनिष्का और उनके परिवार से फोन पर बात की। सीएम मनोहर लाल ने ट्वीट किया और लिखा कि नारनौल की बेटी तनिष्का यादव ने नीट परीक्षा में अव्वल आकर प्रदेश की दूसरी बेटियों को भी पढ़ाई के लिए आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया है। इस उपलब्धि पर तनिष्का और उनके माता पिता को फोन पर बधाई दी और बेटी को आगे की पढ़ाई में हर संभव मदद दिलाने का भरोसा दिलाया।
तनिष्का की मम्मी बोल रही सर।
अच्छा अच्छा, तो पहले तो मैं आपको बधाई दूं कि तनिष्का ने नीट में ऑल इंडिया टॉप किया है।
Thank you sir. और आपको भी, क्योंकि हरियाणा प्रदेश की बेटी है तो आपको भी जानता है।
हाँ अच्छा, हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो कहाँ है तनिष्का बेटी?
हाँ, अभी यही है सर, कर लो बात।
वाह, बात कराओ।
हेलो,
तनिष्का बेटे
good evening sir.
ना, नमस्कार, बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामना। तुमने जो है देश में नीट एग्जाम टॉप करके और हरियाणा का नाम बढ़ाया है। हम्म हाँ, तो अभी मुझे पता लगा, मैंने कहा मैं बेटे से बात करता हूँ।
Thank you
पापा क्या करते हैं तुम्हारे?
sir. पापा टीचर।
अच्छा, तो उनका भी लाभ मिला ही होगा फिर, टीचर हैं तो तुम्हें पढ़ाया भी होगा उन्होंने
सर मतलब अब प्राइमरी जब मैं छोटी थी तब तो
जब छोटी थी।
तब तो छोटी थी तब तो पढ़ाते थे सर।
हाँ,
अभी तो मतलब मैं खुद से पढ़ती थी, बट मम्मी पापा पूरा सपोर्ट करते थे।
वेरी गुड, बहुत अच्छा। तो पापा को भी बधाई देना, पापा को भी हमारी ओर से शुभकामना। कहाँ है पापा?
हाँ सर, ये मैं बात करा दूँ।
अच्छा, अब नीट पास करने के बाद आप जो है आ, कौन से मेडिकल कॉलेज की चॉइस भरेंगे?
सर एम्स दिल्ली।
एम्स दिल्ली। तो स्वाभाविक है, नीट टॉप किया है तो आप तो देश के किसी भी कॉलेज में जाएंगे तो आपका नंबर वन आना ही आना है। एम्स दिल्ली में आप एक अच्छे डॉक्टर बन करके और आगे बढ़ोगे और देश के लोगों की, प्रदेश के लोगों की सेवा करोगे। आपको, आपके माता पिता को। अच्छा, कौन सा स्कूल था तुम्हारा?
सर स्कूल तो टेंथ तक तो वहाँ पे था यदुवंशी शिक्षा निकेतन, और सर इलेवन ट्वेल्थ में कोटा में था विश्व पब्लिक।
हाँ, अच्छा, कोटा से पढ़े। टेंथ तक कहाँ था?
वहाँ पे नारनौल में यदुवंशी शिक्षा निकेतन।
अच्छा, यदुवंशी शिक्षा निकेतन। तो माता पिता के साथ आपके जो अध्यापक हैं उनको भी बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामना। ठीक है ना?
Thank you,
हाँ, कभी भी कोई कठिनाई आए तो जरूर हमको बताना। तुम्हारे पढ़ाई में या किसी प्रकार की कोई दिक्कत आएगी तो हम हमेशा तुम्हारी सहायता करने के लिए तैयार रहेंगे।
thank you sir.
पापा कहाँ है, जरा कराओ बात।
Sir जरा।
नमस्कार जी।
नमस्कार, कृष्ण जी बोल रहे हैं?
हाँ सर, माननीय मुख्यमंत्री महोदय जी।
हाँ, तो कौन सा गांव, कौन सा शहर आपका? नारनौल में है या किसी गांव में है?
नारनौल में, नारनौल के पास बिल्कुल हमारा एन एच ग्यारह पे पाँच है जी, लोहानी पट्टी वाला गाँव है।
बाछौद। हाँ, बाछौद।
नीरज चोपड़ा के इतिहास रचने पर सीएम मनोहर लाल ने ट्वीट किया और नीरज चोपड़ा की तारीफ की। सीएम मनोहर लाल ने ट्वीट कर लिखा, मारा छोरा हीरो से। देश के रिकॉर्ड वीर बेटे नीरज चोपड़ा ने एक बार फिर नया रिकॉर्ड बनाकर देश का नाम ऊंचा किया है। स्विट्जरलैंड में खेली गई डायमंड लीग जीतकर पहले भारतीय एथलीट बनने पर उन्हें हृदय तल से बधाई और शुभकामनाएं। आपकी जीत का सफर जारी रहे, आशीर्वाद भी सीएम मनोहर लाल ने उन्हें अपने ट्वीट के जरिए दिया है। सोनीपत में रोडवेज चालक जगबीर हत्याकांड मामले को लेकर अब सीएम मनोहर लाल ने भी ट्वीट किया। सीएम मनोहर लाल ने ट्वीट कर लिखा, सोनीपत में रोडवेज चालक की हत्या बेहद दुखद है, हत्यारों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। साथ ही सीएम मनोहर लाल ने कहा कि परिवार को सहायता देने के निर्देश दे दिए गए हैं और मृतक ड्राइवर के परिवार के एक सदस्य को नौकरी भी दी जाएगी।
बहुत ये बड़ी दुर्घटना मैं कह सकता हूं कि जो उस ड्राइवर का जो उसकी हत्या कर दी गई एक्सीडेंट करके, और उसके ऊपर हमारी पुलिस जो है पूरी कार्रवाई करेगी। और दूसरी जो दुर्भाग्यपूर्ण घटना ये है कि उनके बेटे ने भी सुसाइड कर लिया है, तो हमने उनको कहा है कि जो भी डिपार्टमेंट की ओर से सहायता करनी वो करेंगे ही। परिवार के एक सदस्य को नौकरी की बात भी हमने कही है और जल्दी ही जो ये कल्प्रिट है वो सब पकड़े जाएंगे।
परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा और प्रदेश के रोडवेज यूनियन के कर्मचारियों की दूसरे दौर की वार्ता में सरकार और रोडवेज कर्मचारियों के बीच समझौता हो गया है। दूसरे दौर की वार्ता में सहमति बनी कि रोडवेज चालक के हत्यारों को पकड़ने के लिए एस I T की टीम गठित कर दी गई है और रोडवेज ड्राइवर की हत्या के आरोपियों को जल्द से जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इसी के साथ मृतक ड्राइवर के परिवार से उनके भाई के लड़के को नौकरी दी जाएगी और परिवार को दस लाख रुपए की आर्थिक मदद दी जाएगी। और साथ ही प्रदेश के सीएम से मृतक ड्राइवर को पचास लाख की आर्थिक सहायता देने की सिफारिश की जाएगी और घायल परिचालक को भी एक लाख की आर्थिक सहायता दी जाएगी। परिवहन मंत्री के आश्वासन के बाद रोडवेज कर्मचारियों ने हड़ताल खत्म करने की घोषणा कर दी है।
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। रुख कर लेते हैं खबरों की ओर। कुरुक्षेत्र में जिला कष्ट निवारण की बैठक की गई। बैठक में बारह में से सात शिकायतों का समाधान किया गया। बता दें कि बैठक में कष्ट निवारण समिति के सदस्य मनदीप सिंह ने पेड़ काटने का मुद्दा उठाया, जिसके बाद राज्य मंत्री कमलेश टांडा ने तीन अधिकारियों को निलंबन की बात कह दी। हालांकि अफसरशाही के दबाव में राज्य मंत्री कमलेश टांडा ने यू टर्न ले लिया और कहा कि इस पूरे मामले की एक बार फिर से जांच होगी।
जिला क्षेत्र की कष्ट निवारण समिति की जो बैठक थी उसमें आज टोटल बारह शिकायतें थी, जिसमें से सात का निपटारा और पांच पेंडिंग, तो पांच की अगली मीटिंग में उनका देखेंगे, अगली मीटिंग के लिए रखा गया है। और आज बड़े अच्छे माहौल में जो हमारी बैठक थी सब।
और मैं लगभग मेरी मैरिज के बाद काफी सफर कर रही हूँ। मारपीट का बहुत बार मेरे साथ मारपीट हुई है। मेरे पास दो बेटियां भी हैं और मैं कितनी बार थाने में कंप्लेंट करी है, कितनी बार मीटिंगें हुई, फैसला हुआ, लेकिन ये लोग बाज नहीं आए, मुझे मारपीट करते रहे। और आज से पच्चीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को मैंने कंप्लेंट कर दी थाना में और मेरे पास मारपीट का मेडिकल भी है और सब कुछ मैंने दिया था। और आई ओ ने क्या किया, कोर्ट में जब कंप्लेंट गई तो कोई मेडिकल नहीं दे रखा। मुझे आज जब कोर्ट में तारीख पर आई तो पता चला कि पुलिस ने दर्ज करवा रखा है कि गिरफ्तारी हुई है, और जबकि उनको गिरफ्तार किया ही नहीं गया था।
पानीपत के गांव डडौला में विवाहिता की मौत का मामला सामने आया है। महिला के परिजनों ने पति, सास और देवर पर गला दबाकर हत्या का आरोप लगाया है। मृतका के भाई ने बताया कि ससुराल वाले लंबे समय से उसकी बहन को परेशान कर रहे थे। परिजनों को बताया गया कि महिला की मौत हो गई है। अब जब वो लोग पहुंचे तो अंतिम संस्कार की तैयारियां की जा रही थी, लेकिन हत्या का शक होने पर दाह संस्कार रोका गया और पुलिस को सूचना दी गई। बताया जा रहा है कि मृतका के शरीर पर चोट के निशान भी पाए गए हैं।
ढाई गाँव में की थी दो हज़ार चौदह में। और फिर लड़की का नाम दीपा।
क्या नाम है लड़की का?
और फोन आया घर पे हमारे चाची जी पे कि बारह दस बजे की तबीयत खराब है लड़की की। और फिर बारह बजे कॉल आई लड़के की, लड़के आपकी पूरी हो चुकी है। एक कॉल आई, उसके बाद में कॉल ना मेरे पाई, ना मेरे पापा पाई, ना बहन पाई, किसी पे कॉल नहीं आई।
हम्म
मुझे पता लगा, मैंने बैक कॉल की तो किसी को कोई फ़ोन नहीं मिला।
हम्म।
मुझे लगा कि हो सके कोई झूठ खबर ना हो। उसके बाद मैंने पास के गाँव में कॉल की और मैंने पता करा कि लड़की पूरी हो चुकी है नहीं हो चुकी, तो सूचना मिलेगी लड़की आपकी पूरी हो चुकी है।
सूचना प्राप्त हुई थी कि डाडोला में दीपा पत्नी राजेश की मृत्यु हो चुकी है। तो मौके पर गए, वहाँ दीपा की मां हाजिर मिली व इसके परिवार के हाजिर मिले, जिसने एक लिखित दरखास्त दी, जिस पर मुकदमा दर्ज रजिस्टर किया गया धारा तीन सौ दो चौंतीस का, जो आज इसका पोस्टमार्टम करवाया जा रहा है। तफ्तीश जारी है।
क्या आरोप लगाए सर इन्होंने कि हत्या की गई है?
आरोप लगाया कि इसका पति व इसकी सास व देवर ने गला घोंटकर मारपीट करके हत्या की है।
खबर करनाल से है, जहां घोघड़ीपुर नहर में एक महिला ने अपने दोनों बच्चों को नहर में फेंक दिया, जिसके बाद महिला ने खुद भी नहर में छलांग लगा दी। बता दें कि महिला कई देर तक नहर पर खड़ी रही और उसके बाद महिला ने ये कदम उठाया। मौके पर मौजूद ग्रामीणों ने तीनों को डूबता देख नहर में छलांग लगा दी। नहर की गहराई ज्यादा होने की वजह से कड़ी मशक्कत के बाद तीनों को बाहर निकाला गया, जिसके बाद तीनों को निजी अस्पताल में भर्ती करवाया गया, जहां डॉक्टर्स ने बताया कि महिला की हालत गंभीर है, जबकि बाकी दोनों बच्चों को भी चोटें आई हैं। महिला के परिजनों का कहना है कि महिला को उसका पति और ससुराल के लोग तंग करते थे। ससुराल पक्ष के लोगों के ताने से परेशान होकर उन्होंने ससुराल पक्ष जो है अक्सर ताने दिया करता था कि दो लड़की होने का ताना अक्सर महिला को दिया जाता था, जिसके बाद महिला की मां ने बताया कि पुलिस में शिकायत दर्ज कराने के बावजूद अभी तक पुलिस ने कोई सुनवाई नहीं की है।
आपने?
सिटी थाने में जी कोई दरखास्त सुनाई नहीं करी मारे, हमने दरखास्त दे रखी सिटी थाने में, कोई सुनाई नहीं करी। पहले मैं लाए थाने में गई थी, फिर पंचायत में गई थी, गुड़िया बड़े वाली यहीं पे ही हुई।
कौन तंग करता था, क्यों परेशान
पति मारता है
इसका
करता था?
ससुराल,
पति भी, इसकी जिठानी है, जेठ है, सास ससुर है, सारे तंग करें भाई,
सारे तंग करते हैं।
तो कोशिशें की आपने पहले, पंचायत वगैरह हुई हो
दो लड़की है। पहले मैं लाए थाने में गई थी, फिर पंचायत में चली गई थी जिहानी समाज में जी।
कितने दिन से रह रही है आपके पास ये शिवानी?
ये पांच महीने से आ रही थी हमारे घर, और फिर हमने यहाँ वो करी सिटी थाने में दरखास्त दी, कोई कोई सुनाई नहीं
तो किसको जिम्मेवार आप मानते हैं इस चीज का कि जिसने आपकी बच्ची ने ऐसा कदम उठाया?
ससुराल वालों को जी।
आपने मामला भी दर्ज करवाया हुआ है सिटी थाने?
वो सारे हाँ जी, यहाँ पे सिटी थाने में आया था।
तो आज महिला आपके यहाँ घर आई हुई थी,
नहीं घर यहाँ पे कभी काफ़ी टाइम से रह रही थी वो, स्कूल में एडमिशन करा रखा था लड़की का, तो वो बस सुबह साढ़े दस बजे कुछ बात हो गई, वो मेंटली परेशान थी लड़की।
तो कैसे पहुंची गोगड़ीपुर नहर में, कुछ पता चला कि?
पता नहीं कुछ भी, मैं तो काम पे जा रहा था, मैं हाँ जी हाँ, अभी पता चला जी।
तो दोनों बच्चियों के साथ नहर में छलांग लगा दी। बच्चियां ठीक हैं दोनों जी?
हाँ बच्चा ठीक है जी, बस वो उसकी हालत थोड़ी खराब।
सिस्टर की हालत गंभीर है।
था सामने, तो वो लेडीज दो बच्चों को लेके यहाँ खड़ी हुई थी, तो उसको धूप लग रही थी, वो जाके वहाँ बैठ गई सामने। मैंने उससे पूछा, मैं कहा भाई क्या दिक्कत हो गई है? तो उन्होंने बोली मेरा भाई आ रहा है, मैं उसकी वेट कर रही हूँ। तो जैसे ही मैं पैदल पैदल यहाँ पे आया, उसने दोनों बच्चों को, एक को पहले फेंका, बड़े को, फिर छोटे को फेंका, फिर खुद कूद गई। तो मैं यहाँ चिल्लाता हुआ गया, जाते जाते मैं वहाँ छलांग लगाई मैंने उसको बचाने के लिए। फिर वो रैंप था काफी फिसल रहा था, फिर मैंने अपने परना टी शर्ट उतार के उससे बच्ची को निकाला। ये भाई था मेरे साथ, इसने इसको लेडीज को निकाला और एक कबाड़ी था बेचारा, वो जा चुका है जी, मैंने छोटे बच्चे को बचाया।
थोड़ा बहुत तैरना आता था, रास्ते से जा रहे थे, यहाँ पे भीड़ इकट्ठा हुई देखी तो हमें वो लेडीज ऊपर ही तैर ऊपर ही थी उस टाइम लग, तो मैंने सीधा छलांग लगा दी। छलांग निकाल के उसको बचाने का प्रयास किया, उसने मैं ही बीच में धकेल दिया, मेरी बाजू पकड़े बीच में लेके चली गई।
धक्का दे दी, इसको पकड़ लिया।
फिर धीरे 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 उसकी टांग पकड़ के मैं खींच के किनारे लेके आया, फिर बाहर वालों ने रस्सी दी, फिर उसको नीरी आगे जाके बचाया।
बच्चे भी थे साथ में?
बच्चे भी थे साथ में। बच्चों को पहले दो आदमी अंदर गए हुए थे, उनको निकालने लग रहे थे जी। मैंने उस फिर लगाई देखी, वो तैर वो आगे जा रही थी बहती हुई, मैंने फिर उसको बचाया,
उसको फेंक दिया सर जी।
हाँ।
फिर बड़े वाले को फेंका, फिर अपने आप कूद गया नहर में।
अच्छा, तो आपने कैसे बचाया, क्या देखा आपने?
हम लोग तो वहाँ थे, दौड़ के गए, फिर कूद गए, कपड़े कुपड़े खोल खाल के।
हाँ। अच्छा, हम्म, तैरना आता था आपको?
ऐसे कपड़े खुला हुआ जी। थोड़ा बहुत आता सर जी,
थोड़ा बहुत आता था।
डॉक्टर्स भी अपनी पूरी टीम हमारी, अगर आप, मैं आई सी यू का कवरेज नहीं करने दे सकता आपको, पर आप देखोगे वहाँ पे तो I will show you कि सारी टीम हमारी लगी हुई है। जितने भी हमारे इंटेंसिविस्ट हैं, हमारे पास दो इंटेंसिविस्ट हैं, वो दोनों भी लगा रखा है हमने कि there should be no problem in the care.
तो बच्चों की हालत खतरे से बाहर है?
हाँ, वो डॉक्टर आपने देखा होगा, डॉक्टर गुरमीत आए हुए हैं, वो पीडियाट्रिशियन है, स्पेशली चाइल्ड के है।
सूचना मिली थी कि एक लेडी नहर में कूद गई, दो बच्चों को पहले फेंक दिया, फिर अपने आप कूद गई। उनको यहाँ आने जाने वाले ने निकाल लिया और हॉस्पिटल में भेज दिया। अब देखते हैं उसके हालात क्या है, अभी पता लग नहीं पाया वो है, है कहाँ के रहने वाले।
क्यों कूदी कुछ पता चल पाया?
अभी कुछ नहीं पता, अभी कुछ नहीं पता लग पाया।
हालत के बारे में कैसी है अभी?
हालात तो नाजुक है अभी, देखते हैं फिर हॉस्पिटल ले गए।
तो बच्चे भी फेंक दिए थे उस
दो बच्चे, एक लड़की है।
लड़का, तो लोगों ने ही बचाया?
हाँ, लोगों ने बचाया, लोगों ने यहाँ निकाला।
एक किसान की करंट लगने से मौत हो गई। बताया जा रहा है कि किसान को चारा काटते वक्त करंट लग गया, जिसके बाद परिजनों ने चौधरी बंसीलाल अस्पताल में भर्ती कराया, लेकिन डॉक्टर ने किसानों को मृत घोषित कर दिया। वहीं पुलिस ने पोस्टमार्टम के बाद शव को परिजनों को सौंप दिया।
सूट बनाऊं।
मृतक की उम्र बत्तीस के करीब है और इसके तीन बच्चे हैं, बड़ी दो लड़कियां हैं, छोटा लड़का है।
क्या काम करता था?
ये घरेलू कार्य करता था।
इससे बातचीत करते हुए।
बस ऐसे ही खड़े रहो चाहिए एक बार।
मेरा गांव मेरा देस में फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए har Khabar.